आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Divine Music में। आज मैं आपको Shattila Ekadashi 2024 में कब है इसके विषय में बताऊंगी। आपको पूजन मुहूर्त, व्रत विधि, उपाय और कथा भी सुनाऊंगी। आप सब ध्यान से सुनिएगा। Shattila Ekadashi का व्रत 6 फरवरी को रखा जाएगा। इस दिन भगवान विष्णु की उपासना की जाती है। Shattila Ekadashi माघ मास की सबसे खास एकादशी मानी जाती है। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा में तिल का भोग लगाना चाहिए। Shattila Ekadashi के दिन भगवान विष्णु की पूजा का विधान है। ज्योतिष के अनुसार Shattila Ekadashi पर तिल का बेहद खास महत्व है। इस व्रत में तिल से स्नान, तिल का उपटन लगाना, तिल से हवन, तिल से तर्पण, तिलों का दान करना और तिलों से बनी चीजों का सेवन करना अत्यंत शुभ माना जाता है। इस बार Shattila Ekadashi का व्रत 6 फरवरी मंगलवार को रखा जाएगा। अब मैं आपको Shattila Ekadashi का शुभ मुहूर्त बताऊंगी। हिंदू पंचांग के अनुसार माघ मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को Shattila Ekadashi का त्यौहार मनाया जाता है। इस दिन एकादशी की तिथि की शुरुआत 5 जनवरी को शाम पाँच बजकर चौबीस मिनट पर शुरू होगी और इसकी तिथि का समापन 6 जनवरी को शाम चार बजकर सात मिनट पर होगा। उदय तिथि के अनुसार Shattila Ekadashi को 6 फरवरी को मनाई जाएगी। 7 फरवरी को सुबह सात बजकर छह मिनट से लेकर नौ बजकर अठारह मिनट तक रहेगी। अब मैं आपको इसकी पूजन विधि बताऊंगी, आप सब ध्यान से सुनिएगा। प्रातःकाल स्नान के बाद भगवान विष्णु की पूजा करें और उन्हें पुष्प, धूप आदि अर्पित करें। इस दिन व्रत रखने के बाद रात को भगवान विष्णु की आराधना करें। साथ ही रात्रि में जागरण और हवन करें। इसके बाद द्वादशी के दिन प्रातःकाल उठकर स्नान के बाद भगवान विष्णु को भोग लगाएं और पंडितों को भोजन कराने के बाद स्वयं अन्न ग्रहण करें। अब मैं आपको Shattila Ekadashi के उपाय बताऊंगी। Shattila Ekadashi के दिन पूजन में तिल से हवन करें और इस दिन भगवान विष्णु की पूजा करते समय ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करें। इसके अलावा Shattila Ekadashi के दिन तिल से तर्पण करने से पितरों की आत्मा को शांति मिलती है। इस दिन तिल से तर्पण करने से पितृ प्रसन्न होते हैं और परिवार को धन समृद्धि का आशीर्वाद देते हैं। अब मैं आपको Shattila Ekadashi की व्रत कथा सुनाऊंगी, आप सब ध्यान से सुनिएगा। धार्मिक मान्यता के अनुसार एक समय नारद मुनि भगवान विष्णु के धाम बैकुंठ पहुंचे। वहां उन्होंने भगवान विष्णु से Shattila Ekadashi व्रत के महत्व के बारे में पूछा। नारद जी के आग्रह पर भगवान विष्णु ने बताया कि प्राचीन काल में पृथ्वी पर एक ब्राह्मण की पत्नी रहती थी। उसके पति की मृत्यु हो चुकी थी। वह मेरी अनन्य भक्त थी और श्रद्धा भाव से मेरी पूजा करती थी। एक बार उसने एक महीने तक व्रत रखकर मेरी उपासना की। व्रत के प्रभाव से उसके शरीर तो बहुत शुद्ध हो गया, परंतु वह कभी ब्राह्मण एवं देवताओं के निमित्त अन्न दान नहीं करती थी। इसलिए मैंने सोचा कि यह स्त्री बैकुंठ में रहकर भी अतृप्त रहेगी। अतः मैं स्वयं एक दिन उसके पास भिक्षा मांगने गया। जब मैंने उससे भिक्षा की याचना की तब उसने एक मिट्टी का पिंड उठाकर मेरे हाथों पर रख दिया। मैं वह पिंड लेकर अपने धाम लौट आया। कुछ समय बाद वह देह त्याग कर मेरे लोक में आ गई। यहाँ उसे एक कुटिया और आम का पेड़ मिला। खाली कुटिया को देखकर वह घबराकर मेरे पास आई और बोली कि मैं तो धर्मपरायण हूँ, फिर भी मुझे खाली कुटिया क्यों मिली? तब मैंने उसे बताया कि अन्न दान नहीं करने तथा मुझे मिट्टी का पिंड देने से हुआ है। मैंने फिर उसे बताया कि जब देव कन्या आपसे मिलने आए, तब आप अपना द्वार तभी खोलना जब तक वे आपको Shattila Ekadashi के व्रत का विधान न बताएँ। स्त्री ने ऐसा ही किया और जिन विधियों को देव कन्याओं ने कहा था उस विधि से Shattila Ekadashi का व्रत किया। व्रत के प्रभाव से उसकी कुटिया अन्न धन से भर गई। इसलिए हे नारद, इस बात को सत्य मानो कि जो व्यक्ति इस एकादशी का व्रत करता है और तिल एवं अन्नदान करता है, उसे मुक्ति और वैभव की प्राप्ति होती है। बोलो विष्णु भगवान की जय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। धन्यवाद। ऐसे ही अच्छी अच्छी जानकारी के लिए मेरे चैनल Devine Music को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें।